हेलो गाइस, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे आज के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का जो टॉपिक है आप लोगों ने थंबनेल देख के फिर से समझ चुके होंगे। वैसे इससे पहले हम लोगों ने एक और वीडियो को अपलोड किया था जिसमें आप लोगों को मैंने बताया था कि कहाँ की होली जो होती है सबसे बेस्ट होती है, गांव की होली बेस्ट होती है या शहर की होली बेस्ट होती है। और आज का जो टॉपिक है कहाँ की शादी सबसे बेस्ट होती है, गांव की सॉरी शादी बेस्ट होती है या शहर का शादी बेस्ट होता है। देखिए मैंने यहाँ पर राजस्थान में कई जगह शादी में गया हूँ, गांव के शादी में भी गया हूँ, लेकिन दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। अब क्या डिफरेंट है, आज का ये टॉपिक इसी बात के ऊपर है, आज हम लोग इसी बात के ऊपर चर्चा करेंगे। चलिए आज का जो वीडियो है यहीं से शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों का एक बार तहे दिल से फिर से हमारे वीडियो में स्वागत है। आज का जो वीडियो मैंने बताया है कि कहाँ की जो शादी होती है जो सबसे बेस्ट होती है, शहर की शादी सबसे बेस्ट होती है या गांव की शादी सबसे बेस्ट होती है। तो देखिए दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। आप लोग शहर की शादी में आप लोग देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा सजावट करते हैं, काफ़ी मतलब कि या होटल बुक कर लेते हैं, होटल के अंदर शादी करते हैं, कई सारे के पकवाने बनाते हैं, कई सारे लोग कुछ मतलब अलग अलग प्रकार के मतलब डिफरेंट आप लोग देख सकते हैं। और गांव की शादी में आप लोग देखेंगे ना तो एक ही प्रकार का आप लोगों को हर शादी देखने को मिलेगा, माहौल दिखेगा। और आप लोगों को इतने से पता चल जाएगा कि गांव में जो अभी मैं राजस्थान में जैसे राजस्थान के बता दूं, गांव में जो टेंट लगते हैं ना जो सजावट के, वो गांव में ज़्यादातर एक जैसे ही लगते हैं। और शहर में देखेंगे जिसके पास जितनी जेब में पैसे हैं उस तरीके के वो जो अपने डेकोरेशन करवाते हैं। जिनके पास ज़्यादा पैसे हैं वो ज़्यादा डेकोरेशन करवाते हैं, जिनके पास भाई कम पैसे हैं लिमिट में है तो अपना लिमिट में, या कम पैसे है तो अपने हिसाब से ही डेकोरेशन करवाते हैं। लेकिन शहर की शादी और गांव की शादी में डिफरेंट बहुत है। आप लोग गांव की शादी में आप लोग देखेंगे बारात निकलती है ना गांव के लोग, तो गांव के लोग गांव के लोग होते हैं तो डीजे वीजे लाते हैं, वो भी गांव के लोग हैं तो डीजे लाते ही वो भी, और शहर के लोग हैं वो भी डीजे लेके आते हैं और उनमें भी काफ़ी डिफरेंट हो जाता है। शहर के लोग कम से कम चार टॉप चार बेस न लगा दे तब तक कहाँ मज़ा, और गांव के लोग हैं दो बेस दो टॉप में मज़ा है, उन लोगों को खूब मज़ा करते हैं और नाचते हैं कूदते हैं। शादी जब वहाँ बारात पहुँचती है उसमें नागिन डांस कई सारे होते हैं। गांव की शादी आप लोग एक बार देख लेना कहीं भी, या नेटवर्क पे जाके देख लीजिए आप लोग इंटरनेट पर, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा गांव की शादी में। उतना आप लोगों को शहर की शादी में मज़ा नहीं आने वाला है। शहर के लोग हैं पगड़ी पहन लेते हैं और बल्ले बल्ले करते पहुंच जाते हैं, उतना मज़ा नहीं है। गांव की शादी में लोग सड़क के ऊपर नागिन डांस कई सारे मज़े करते हैं। या मानो चलो एक तरह से बारात हमारे यहाँ पे आती है तो देखिए उन लोगों का स्वागत किस प्रकार होता है, वहीं से अपना लोग को डिफरेंट काफ़ी ज़्यादा अलग हो जाता है।
हाथ मिलाते हैं, गला मिलते हैं, एक दूसरे को लगाव से ऐसे जैसे प्रेम भाव से बातचीत करते हैं और उनको बैठाते हैं, चाय नाश्ता जो कुछ भी होता है उन लोगों का वो लोग करते हैं। या नशे होते हैं, वो नशे यहाँ पे जो थाली में डाल के दिया जाता है, जो लोग जो नशा करते हैं, सिगरेट होते हैं, जर्दा होते हैं, वो लोग उनको देते हैं। एक तरह का प्रेम भाव से दिया जाता है उन लोगों को, ठीक है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
और आप लोगों गांव में शहर में देखेंगे बारात आई, बारात को सीधा खाना के ऊपर जो जो मेन मेन लोग हैं उनसे मन लगाव कर लेते हैं, गला मिल लेते हैं, हाथ मिल लेते हैं, और बाकी लोग सीधा खाना खाने चले जाते हैं, खाना खाते हैं और चले जाते हैं। और गांव में आप लोग देखिएगा एक सिस्टम बहुत अच्छा है वहाँ का कि जब खाना शुरू होता है ना, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है गांव और शहर में। जब खाना शुरुआत होती है गांव में तो आप लोग देखिएगा एक लाइन से सभी को बैठाया जाएगा। वैसे राजस्थान में तो मैं बात करूं तो राजस्थान में जो गांव में होते हैं ना, एक तरह आगे जो लोग जहाँ पे व्यक्ति बैठता है उसके आगे एक पाटिया रखा जाता है, लगभग इतनी ऊंचाई में होता है वो पाटिया जिसे आराम से व्यक्ति एक तरह से खाना खा सके, तो वो पाटिया लगाया जाता है। और उसके बाद उसके जस्ट पास में उन लोगों को एक लाइन से बैठाया जाता है और अपने हाथों से जो है खाना को परोसा जाता है। और मैंने एक जो वीडियो देखा था शैलेश लोढ़ा जी का, उन्होंने बताया था कि शादी में जो खाने खाने का एंजॉय जो मज़ा है वो गांव के शादी में बहुत आता है। जैसे ही अपने लोग को लगता है कि हाँ भाई ये सामान हमारे थाली में ख़त्म हो चुका है, या मट्ठा होता है राजस्थान का फेमस जो कि खा ज़्यादातर खाने में होता है मट्ठा, देखता है कि हाँ भाई मट्ठा वाला आ रहा है तो झट से ना पी लिया, काम ख़त्म, कि हाँ भाई आई कहाँ जा रहा है, मट्ठा तो डाल के जा, या कोई भी चीज़ लग रहा है कि हाँ वो वो आ रहा है तो उससे पहले हम उसको खा लेते हैं, उसके बाद वो डाल के जाता है। चाहे रसगुल्ला हो तो देखते हैं हाँ भाई रसगुल्ला डाल के गया, वापस आ रहा है, हाँ दो रसगुल्ले फटाक से रसगुल्ले खा लिए, उसके बाद आगे का जो होता है मतलब करते जाते हैं। ऐसे इंजॉय इंजॉय देखे ना, इंजॉय लाइफ तो गांव के शादी में काफ़ी ज़्यादा होता है। शहर की शादी में आप लोगों को खाना है तो बम्पर सिस्टम होता है, खाना है तो खाओ, प्लेट ले लो, खड़े होके खाओ, एक तरह से वो मुझे अच्छा नहीं लगता है। अपने धरती के ऊपर बैठ के खाना खाने का जो इंजॉय होता है ना वो अलग अलग होता है। एक तो प्रेम भाव से खिलाया जाता है खाना, वो एक होता है कोई पूछता नहीं है, प्लेट लेके जाइए, लीजिए और ख़ुद अपने मन से खाइए, वो अलग मज़ा नहीं होता है। और एक खुद प्रेम भाव से खिलाए ना उसका अलग मज़ा होता है। आप लोग इतने में समझ चुके होंगे कि कितना डिफरेंट होता होगा गांव की शादी और शहर की शादी। और शहर की शादी में शादी ब्याह होता है एक अलग तरह के स्टैंडर्ड तरीके से होता है, और गांव की शादी में आप लोग देखेंगे तो देसी तरीके से शादी होता है, एक तरह से बैठाया जाता है, सभी लोग हंसी मजाक करते हैं, और जो पंडित जी होते हैं वो भी हंसी मजाक करते हैं। और शहर में तो हंसी मजाक तो साइड में, पंडित जी भी कहते हैं जल्दी जल्दी काम निपटाओ, दूसरा एक और शादी करवाना है।
मस्त जोक मारा रे या हंस रे हलकट हंस।
तो वो अपने पंडित जी फुल स्पीड में रहते हैं। देखिए, सभी शादियाँ जो होती है ना अलग अलग ढंग की होती है। आप लोगों को कौन सी शादियाँ सबसे बेस्ट लगती है, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि गांव की शादी आपको बेस्ट लगती है या शहर की शादी आप लोगों को बेस्ट लगती है। मुझे तो वैसे गांव की शादी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लगती है। और वैसे मैं बिहार का हूँ तो बिहार का भी मैं बता देता हूँ, बिहार की गांव का शादी कैसा होता है और शहर का शादी कैसा होता है। शहर का तो एक तरह का ही होता है, मैंने ये बताया, जिसके पास जैसा हाँ जेब में पैसे हैं उस तरह के लोग होते हैं। हाँ, जिसके पास पैसे कम है तो वो कम अपने लिमिट में करते हैं, जिनके पास पैसे फुल है तो वो अपना फुल लिमिट में करते हैं। आजकल तो काफ़ी ज़्यादा हो गया डेकोरेशन का सिस्टम, जयमाला बहुत कुछ होते हैं। वो आजकल नया नया तरीका रथ हो गया, रथ के ऊपर स्टेट स्टेज के ऊपर जाते हैं। आजकल बहुत तरीके से चेंजिंग हो गया है दुनिया। गांव से जो लोग जुड़े हुए हैं तो वो गांव के जैसे ही करते हैं, जो गांव से दूर हो गए हैं, गांव की दुनिया से हट गए हैं, तो अब वो लोग अपने मन मर्जी से करते हैं, जैसे जेब में पैसा है उस हिसाब से लोग करते हैं। और मेरे बिहार की बात करूँ, पहले के ज़माने में केले के पत्ते पर भोजन कराया जाता था। सबसे शुद्ध तरीका था केले के भोजन पत्ते के ऊपर भोजन कराना। वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लगता था कि हाँ, केले के पत्ते के ऊपर एक देसी एक देसी फील आता था कि हाँ मैं देसी हूँ। लेकिन अब धीरे धीरे केले के पत्ते को भी हटा दिया गया, उसके जगह थर्माकोल का प्लेट आ गया। थर्माकोल के प्लेट के बाद धीरे धीरे वो आगे कागज़ के प्लेट आ गए। कागज़ के प्लेट के बाद अब तो धीरे धीरे प्लास्टिक के प्लेट हो गए, चीनी मिट्टी के प्लेट हो गए, बम्पर सिस्टम शुरू हो गया। तो अब वो उतना मज़ा नहीं रहा जितना पहले का मज़ा था। वैसे अभी भी है, ऐसी बात नहीं है नहीं है, अभी भी कई सारे लोग होते हैं जो अपने देसी तरीके से शादी ब्याह करते हैं। देसी का देसी अलग ही बात होता है वैसे। और अभी भी मेरे यहाँ पे गांव में एक तरह का मतलब कि जब खाना होता है तो एक लाइन से बैठाया जाता है, एक लाइन से चावल परोसा जाता है, खीर पूड़ी जो मतलब जो जिस टाइप का होता है उस टाइप में परोसा जाता है, पूड़ी सब्जी। और हमारे यहाँ की एक चीज़ फेमस है, तीसी की चटनी, जो काफ़ी ज़्यादा हमारे यहाँ फेमस है। लोग कहते हैं तीस सब्जियों में जो टेस्ट होता है ना, वो एक चटनी में टेस्ट है, तो वो उसको इस, इसलिए उसका नाम तीसी रखा गया। वैसे जो लोग बिहार के लोग हैं, यदि ये बात सही है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। और लोग जो लोग बिहार के लोग हैं तो आप लोगों को कहाँ का शादी सबसे बेस्ट लगता है, गांव की या शहर का? आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। वैसे मुझे तो भैया गांव की शादी ही सबसे बेस्ट लगती है। शहर के जितने भी शहर में मैंने भी शादी अभी अटेंड किया ना, उतना मज़ा नहीं है। आप लोग शहर में खाना भी देखेंगे ना, काफ़ी ज़्यादा वेस्ट होता है। लोग ले लेते हैं, खाते नहीं हैं, पड़ा रहता है।
आजकल की जो फास्ट फूड का ज़माना है तो चाउमीन, कुछ भेलपूरी लोग रखते हैं या जो भी फास्ट फूड बनता है, आलू चाट, लेकिन टेस्ट नहीं होते ही वो लोग सीधा सीधा डस्टबिन में डाल देते हैं। तो क्या मतलब ऐसी शादी का? उससे अच्छा तो घर का जो देसी खाना होता है वो खाना बनाइए, गांव में अपना, अपने गांव में जाइए, वहाँ पे शादी कीजिए और इज्जत से खिलाइए और टेस्टी खाना खिलाइए, एक वो अलग मज़ा होता है। वैसे आज का जो ये वीडियो है इसी बात पे था। आप लोगों को कहाँ की अच्छी लगती है शादी, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।